परफ़े बच्चों आप सबको भी स्वागत आजहम दस्वी कख्षा के तीसरा पाट गिलू इस पाट के बारे में अध्यान करेंगे रेकाचित्रा यानि पशुपक्षियों के साथ एक रुदय स्पर्शी मानिवे ता व्यवार करने वाले एक रुदय स्पर्शी वाला एक प माजी विश्वस्तर के कवाईत्री माने जाता है और महादेव और माजी को आधुनिक मेरा बाई कहा जाता है उनका जन्म 24 मार्च 1907 में उनका जन्म वाता उनका जन्मस्तले परुकाबार उनका माता पिता का नाम है पिता जी गोविंद प्रसाद और माता हेमाराणी देवी उनका शिक्षन उन्होंने इलाहवाद इन्वर्सिटी में समस्कूर्ट में यम्मे की उपादी प्राप्त की और उन्होंने महिला विश्व द्याले में अपने एक प्रतान अध्यापकी जी का पद संबाला और उनकी प्रमक कुर्तिया है यामा निराला निहारा स्मूर्थी की रेकाये आधी उनकी प्रमक कुर्तिया है और को और उनको मिले गए पुरसकार है दिवेदी पदक गंगा पारितोशक ज्याने पिड़ पुरसकार और सक्सेरिया आधी पुरसकार उन्हें मिले है और महदेव और मा प्राणिया जीवनादारित वादन्ता कुरितन्ता वंदु रुदेस पर्षी इरुवन्ता वंदु गटका गिल्लु अध्यायन बग्या अध्यायन मड़ना इपाट वंदु लेक्का केर्वे आरंदगा महादेवी वर्मावरु विश्वस्तरदोलगा विश्वदावंदु अग्रमाण्य पंक्तिवे वर्मावरु वब्रंदर तप्पागकला महादेवी वर्मावरु वंदु जननना 24 अगाष्ट 770 वर्मावरु वंदु जनमस्तला परुकाबाद वर तंदे गोईंदा प्रसाद ताय हेमाराणि देवी इवरु बाल्यदोलगा बहलश्टु बु जननना इलाबाद इन्वर्सिटी वर्मावरु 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 वर्मा निहार, यामा, सब्रकत कमरां, म काउоко्तै, इननु 6–01 ऐवर वनदु कुर्तिकल, इननन्त कहता है, सक्सेर्या प्रश्कार मंगल प्रसा दिवेधी ध्यानेपड प्रश्यस्ती इन्नु हत्त्तु अलवार्व प्रश्यस्ति गोले दोर्ताव। योर्गे तम्मा जीवन दो उद्धक्वन साहित्तेद कोडिये वलगे तम्मा अरिपिसे दंत महीडए अरंदगा महधे वर्मावरों तेलबोदु इन्ताव उब महादेवी वर्मावरों तो निदना हत्तों मत्नुर 97 सप्टम्बर तिंगल नली आयत्तों तपकला अर्दु मकले इदो महादेव वर्मावरों तो किरुपर्चे उद्धु मकलेगा निमा उन्दु पुटसंकिया हदमूर्त गिरी पाड़ता उन्दु वाचन माड़तेवे अधना लक्षी गोट्टों आलसुत्ता पाड़तकड़े गवणर शी बच्चो आप सभी भी इस पार से एस सीख सकते है कि श्नेह बाव तता प्रानी दया की सीख प्रूपक्षियों का सिख और वह नके जीवन इसली के साथ-स उनके प्रति महादेई और महादेई मैं के प्रेंस ए बच्य को सब्सक्राइए के साथ में नेमांजिक रहा प्रानि पक्षियों के साथ प्यार से उसका पालन पोश्यन करता करती ती ये सबीविया आपको सीख मिलते हैं मुद्धुमकले ये पाटने निमगा येन कली ते रियांदागा दयवी रिवेको सकल प्राणी गळली दयवे धर्मत मूल वैया अबन्नों हागे सकल प्राणी गळली नम वुद्ध दयवेको इवा त्मा मनुश्य स्वार्तिया अगिये तनन स्वार्तक काई अगिये हलवारु प्राणी गळना क्वळा हुंतना इन्नों तीसन नोड़तागा यल्ला प्राणिगल वोगी केवला मनुश्य नस्टा ये जिगयत्मिलोगा उळेद काणबोधनावू इगाले नाव गुब्बी मरिगालना नोड़ती वन्दर अधु बालाष्ट्व आश्चेर्या यह अधु गुब्बी संतत्ति येलू काणदुला आधर ये प्राणिगल वोंदो रक्ष्णे माडबकर नोदना माधेवर मावरू ये पाड़त मुकांत्र वोंदो संदेश अध्बूतवागी निडेरा जोदेगा पश्चु पक्षिकल वोंदो पालने ये श्ट्वंदो अध्बूतवागी रततती अवो नम्मा आगीने वोंदो जीवी माधेवर मावरू तमाली मनी अली साकी दंता हलवार प्राणिगालन ये श्ट्वंदो प्रिति इंद साकी दुरनोदना नावी पाड़त मुकांत्र वोंदो मकड़े अचानक एक दिन सबेरे कमरे से बरमाद में आकर मैने देखा तो कवे एक गमले के चारों और चौन से चुवा चुवा वाले जैसे केल केल रहेते हैं यहां काकपुशिंडी ने भी विचित्र पक्षी है एक साथ समाजारित अनाजारित अती समानित और अती आव मानित देक अचानक एक बरमाद में कड़ावकर चारों तरफ देख रहा था और वहां दो कवे ने अपने चौन्चों से कुछ पदार्थ को काते हुए यह चौन्चों से कुछ चुवा चुवा करते वाले केल रहेते हैं उसे देखकर उनको काक विशिंडीनी का पुरान के बारे में उ महथे वर माजिक का विश्षारा आगया वंधुध दिना महथे वर माजिक का विशार आगया महथे वर मादेव मादेवी मैं थैं रहे देख खिमाने था घंँ टंऴ थाख माधियोर्म वर्गे морोंगे अर्था आयतो है अ काक पुरान दोलगे वधक्डे कागी न भःष्ट्टु समानीता वाग नोड़ती विनौंधकडे बःष्टु अववाणीता वाग नोड़ती वी इवंधु कागी पक्षेननोदना भःष्ट्ट्व न भाष्ट्व न अगय हमस्के उन्हें पित्रपक्ष में हमसे कुछ पाने के लिए काग बनकर ही अवतिर्ण होना पड़ता है इतना ही नहीं हमारे दुरस्त प्रिये जनों जनों को भी अपने आने का मदूर संदेश इनके करकश्ष्वर में ही देना पड़ता है दूसरी और हम कवा और काव काव करने को अवमानत के अर्थ में ही प्रयुक्त मेरे प्रयुक्त करते हैं हमारे बेचारे पूरकों ने गर्ड़ के रूप में भी आ जाता है हमस्के रूप में आ जाता है और मयूर के रूप में भी आ सकता है मगर पित्रुपक्ष में हमसे कुछ पाने के लिए और सिर्फ कव्य की रूप में ही आ जाता है इसलिए इतना ही नहीं हमारा कोई भी रिश्थेदार और प्रिय जन्हों आने का संदेश भी अपने काव कव आवाज करते हुई हमें ओ लोग आने का संदेश मिलता है अवर दूसरी अवर हम कव्वा को काव काव करने का अवमानी तुरूप से भी देखा जाता है कव्वे हमको चून लियतो उसे हम क्या गते पुरा कोई एक हमको बुरा हो जाएगा इस तरह हमें विचार करते है मक्टले यह नूड्य नम्मकोण पूरा नमुकंत्र नुड़े जन्नरो नमं पूरसरो गलिदू रूप दोलगव करतार नव 1965 रूप दोल अधर वहंतो पित्रपक्षय वह उँद्ध से पित्रपक्षय देखा इंड시면री लेजं पिंडा कोबसmental दो करें, आस इमा से बिरता पो पुछतवयु जर्ग खुड़ी कोई अधने इड़तेवी आ वंदो नम्मा पूरजरु कागे वंदो आखार दोलोग बंदो आ हार नायन मरत्तर सेविस्तारा अन्नु वंदो कलपणिय नम्मा लिए जोतेगा नम्मा अरादुरु नम्मा वंदो संबंधिकरु नम्मा प्रीति पात्रु बर्तार रहंदागा आ नम वंद मेलगी मेगा चागे कोथा कोँटूदू येना दरु आजो आजा? अन्नो वंद स्वर्र lunar मारदगेन नावीन अविन अविन तो आमनेगे संब्धिकर बरतारायगा अन्नों दिन्तिल कोंतेवी, इन्नों कड़े कागी नम्मने यनादर मुट्टीदर, अधु बहलाश्टी एन्नदो, यनों वन्नमगा कादीदे, यनों वन्न अपगात अगत अउमान अगत अथ्वा एन्नों अगात संभवने आगोध ऐत्ति एन्नकोंतेवी, इन्न काव काव शब्दा क्या दोगों अन्तिवी येन पाह काईगी गते काव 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 अन्त आवाज मर्तरी बिड़रे दना और नोद संदेशन नूना इलनोड बोदू मकले मेरे काव पुरान के विवेचन में अचानक बादा आ पड़ी क्योंकि गमले और दिवार की संदी में चिपे एक चोटे से जीव पर मेरी दुष्टे रुख गई निकड़ जाकर देखा गिलारी का एक चोटा सा बच्चा है जो स्वबावता से गोसाले से गिर पड़ा है और अब कवे जिसमें सुलब आहार कोज रहा है कोज रहे है को मेरा काख पुरान के विच्छार में एक बादा आ गया क्यूंकि दो कवे और कवे न अपने चोंचों से कुछ का रहा था उस पर मेरा दुष्टी यानी नजर पड़ा मैंने जाकर वाँ देखले तो एक चोटा सा गिलारी के बच्चा वाँ पड़ा था और स्वबावता गोसाले से वो गिलारी के बच्चा वानीच गिरावोगा अब कवे ने अपने चोंचो से वोसे सुलब सा सुलब आर बनाकर कारहता नन्यावंद आविन आवंद हम खंद कुण्डाली मत्तो आवंद Дीवार अंदर गोडए गोडे वंद मध्य दोलेग Saturday वंद याउद वन्द जीवी बिदित्तु अधन मेले ननन दुरुष्टि बिद्तु नानु अधर हत्तिर बली होगी नोड़िया अदु अलिदू मर्या गित्तु आई अलिदू मर्या बाळाश्टु ये ना गित्तु तन्न वन्दू गूड़िया गित्तु बिद्धागा यरडू काईगल अधना सुलब वागी सन्न मर्या इदितक ताम चोंच गलिंदा चुच्ची चुच्ची सुलब वागी अधना अहार वागी माड़कोंडू तिना अधिदू मकड़े काखद्वई की चुच्च के दो गाव उस लगू गात के लगू प्राण के लिए बहुत अतहा वहां निष्टेश ससा गमले से चिपक पड़ाता देखो काखद्वई की चुच्च से लगू गात को बहुत क्या हो गया था आगात हो गया था बहुत गायल हो चुका था इसलिए उसे आगे चल्नाभी बावुत कष्ट होगर रहाता इसलिए वा गमलेकी पासिये चिपक पड़ाता आ काकव दोय द वंदो एडू कागी गळिंद चोंच गळिंद अलेदुमरी बालश्ट्रिय नाय बिटित्तु गाय गित्तु आ उन्दो प्राणिय उन्दु जीवा मूंद सर्याक सतिया आगला रूनत वंदु हीनस hist हलेद बिदित्तु आ कारनिंद आ उन्दु अलेदुमरी आले बिदित्तु हुवीनन उन्दु पाट कडे किलाग बिदित्तु सबनिक हा सबनिका कवे की चोंच का गाव लगने के बाद यहां बच नहीं सकता है अतहा इसे ऐसे ही रहना दिया जाओ गरवाले सबी भी महादेव और माजी को कहा यह कवे नहीं बच सकता है कवे की चोंचे गाया लुए गिलारी बच नहीं सकता है इसे लिए उसे उसी स्थिति में चोड़कर अंदर आओ जाओ इस तरा गर में सब्वाया गरवाले ने उनको बताया मुद्मकले आवंदु माधेवर मावर वंदु कुट्टुमबद सधिसरे यह दरू नेव अदन यावर विती स्थिति लेती कागी गलु इदन भालाष्टु गाया माड़ बिटवु इद इन उलेदला इद स्थिति वोलग अदन बीट बिटरी अले इरली अंतन दो माधेवर मावर के तिर्वा खेदरो परन्तु मन नहीं माना उसे हवले से उटा कर अपने कमरे में लाई फिर रूई से रक्त पोंच कर गाव पर पेंसलिम का मरहम लगाया कई गंटे के उपचार के उपरांत उसके मूह में एक बूंद पानी टपकाया जा सका तीसरे दिन वहाँ इतना अच्चा और अश्वस्थ हो गया कि मेरे उंगली अपने दो नन्य पंजों से पकड़ कर निला कांचे के मोतियाओं जैसे आंकों से इधर उदर देखने लगा क्योंकि उस लगओ कात को वहीं चोड़ना मेरा मन नहीं माना इसे लिया उसे हवले से अटा कर अपने कमरे में लाया उसका रक्त को मैंने क्या किया रूई से संप किया बाद में उसके गावाँ पर मैंने पेंसलिम का मरम लगाया और कई गंटे के उपचार के बाद उसके मूँ के बून में ये उसके मूँ में एक बून पानी तपकाया और तीन दिन के उपचार के बाद वो अपनी नन्नो पंजो से मेरा हाथ पकड़कर वो कड़ा होकर रने इवंद मन्यम्नोरी इल्लारु अधर उलेधोला बिटपिडू बिटपिडू उन्थे यस्टुन्दे वेएदू अधर नन्मनस्वो खेलला आ वरांड दिन्द आ वंधो गिलारी मरीन तुगोंडो वलक्तूंडो थे ननन कोलिघी ननन कोनियेंगी तेकत कोंडोंगी अधर मोदुलो अधर वोंदु रक्तन अल्ली अंद मोदुली अधर आगेन मिड़े स्वच्च आगी वर्शीदिया तदनंत्र आ गायद मेले पेनसलीम आउशे दिनन हच्चीदिया इरत्या गि मूर्नाल कु गण्टिगल वोंदू तदनंत्र आदर वंदु बायावलग, वोंदेर अधर अधर Cand Natar इरत्या गि मूर्नाल कु दिननगल आदरन आद्नंत्र आधर वागी नन्ना वंदु कैना तन्ना वंदु पंजगलिंद हीड़ुदु एद निलाक कलित्तु गिलारी अन्तन्दु लेकके वरु बाणश्टु सुंदरवाय गयतरा जोतिगा तन्ना वंदु नीली काजिना हाईयरु अन्ता खण्णु गडिंद आकड़े इकड़े नुड़ता नुड़ता यल्लारन्नु तनकड़े सेडित्तु अन्तन्द लेकके वरु भणश्टु मनमों कोई गयतरा तीन-चार मास में उसके स्निक नरोय जुबेदार पूंच और चंचल चमकीली आंकोय सबको विस्मित करने लगी तीन-चार मास हो गया गिलारी के बच्चे भी बड़ा होने लगा और उसका बाल भी बड़े होने लगा अवर उसका जुब्बेदार पूँच में बवत बड़ा हो गया अवर अपनी चमकीरी आंकोसे सबकोबी विश्मित करने लगा करने लगी मूर्नाल कुतिंगल कलित्तु आवंदू अलिदु मरिये दोड़ दात्तु अदर कूदल गलु मैतुमब बलित्तु जोतेगे वंदू गुच्च रीतिये गिरुवांता वंदू अदर वंदू बालनो उद्धवागी बलित्तु तन्न वंदू आश्चेरी चेकिता वादंता कण्डू गलिंदा यल्लरनो तन्नकडे शलियोंगा आवंदू अलिलिदु मरिये दोड़ दात्तु हम उसे गिलू कर बोलने लगे मैंने फूल रखने की एक हलकी डलिया में रूवी बिचाकर उसे तार से किड़की पर लटक दिया देखो गर में रने वाला सब लोग ने उसे गिलू कर पुकारने लगे बाद में फूल रखने वाला एक हलकी डलिया को डलिया में रूवी बि वय गिलारीका गर्बना नाव मनिय वंदु कुटुम्पद सधीसरी यल्लारु कूडिकोंडू आ वंदु अलिवी मरिगे गिल्लू अंतन्द नामकरण माड़िद्वी जोतेगा वंदु हगरागिर वंद्द हुविन पुट्टी वळगा अलिवी हाक्की अधना ननना वंदु बाईगिलन देते बड़ी रोंता वंदु किड़की ये वोन दारा कट्टी हाक्की देन अधन वंद येन तु गिल्लू इन वंदु मने वासस्तान कोणे आईतु अंतन्द येले लेक्क के रुखतरा दो वर्ष वहीं गिल्लू का गर रहा वहां स्वय मिला कर अपने गर में जुलता और अपनी कांच के मनों के मनों को ही आंकों से कमरे के बीतर और किड़की से बाहर ना जाने क्या देखता समस्ता रहता था परंतो उसकी समझदारी और कारिक अलाब पर सब को अश्चर्य होत क tavalla चर्ड वाहिए एक एक हलकी डल्याना यह नहीं के रहने वाला हलकी से रैने वाला डल्याँ उसका गर बनाता औरर है कि उसमें इस म्यध्य के बच्चां जुलता था और एक है कि अपने आंकों से गर के अंदर गर के बाएर सब को भी देखकर क्या समसा था भए परन्तु समस्दारित आवर अपने कारिक लोपसे गर्मेराने वाला सबकोबि आश्चेर चेकित करताता एड़ो awhile वर्षगल काल आव वन्दो अलिलिदीना वंदो मने येना आगित्तु आव वन्दो पुट् unanimा अधर वन्दो मने आगित्तु अधर विलकाबि आड़ुट्या पुट्री वालगी तुट्री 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 पुट्री वालगी तुट्री वालगी तुट्री वालगी तुट्री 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 पुट्री वालगी तुट्री त वोसे इतनी तीवरे एच्च्चहोती ती के उसने एक अच्च्च उपाय घुझ निकाला जब मुदखने क्यानी बैटीटो तब उनकंग्याchemical मेरा ध्जान आकरशित करें के ये एक अच्च्च उपाय कोज निकाला ता गिलरिक्या बच्च्या नि गिल्लू ना येनादु बरेले कुल्दु कोण्डर साकू तन्न कड़े नननना आकरशिसलो वंद वल्ले वंद उपायना खुडी केन मडित्तू इट्टित तो गिलारिय वंद मगोग अंतन द लेका केरू है तरा वहां मेरे पैर तक आकर सरसे परदे पर चड़ जाता था और फिर उसी तेजी से उतरता था उसका यहाँ धरने का क्रम का क्वा तब तक चलता जब तक मैं उसे पकडने के लिए न उड़ती देखो, वो मेरा पैर्चूकर वाँ दर्वाजे के सामने डाला हुआ, पर्देपर सर्षे चड़ दाततता, उसी तेजीसे सर्षे उत्तरततता, जब तक वो करतेती, तब तक माधेय वर माजिने उसी पकड़ने कीले नवुड़तेती, तब तक उसी क्रमसे वो करता ही रहताता, आवंड अलिदो मरें नननों व近 दरिक बंदू नननों 10 न मुट्टोओदू होग Oiisingो और बागील बळिगे भाइगी आगे दनता वंदू मेले यरूदू, केडियो ऺणिन निएक्वित लोस्तल 강 fag Every that. वाङ को मार्विसू जएक हो मोच भावत तो पकड़कर एक लंबे लिपापे में इसी प्रकार रखा देती कि उसके अगले दो पंजया और सिर के अतिरिक्त सारा लगू गात लिपाप के बीतर बंद रहता इस अद्बुत सिती में कभी कभी गंटों मेज पर दीवार के सहारे कड़ा रहकर वहां अपनी चमकीली आंकों से मेरा कारे कलाप देख करता देखो लेकी काने गुस्ता होकर उसे पकड़कर एक लंबे लिपापे में उसे डालती थी और उसके दो पंजया आगे रहने वाला दो पंजय को बाहर डालती थी और उसका सिर को बाहर डालकर उसे एक दिवार के और डालता था उस लिपापे को और कई गंटेष दखिल समय ऊसी कारी कलाप को वह देख्ळेगत है। तो तीन गंटेष तक उसी सफिति में एकल समय आए आए लै करें। Say Tilla, मेन फ़ей कोष्देट कारी कलाप लुटरों दregationतों तंध्यमिलों कुपरणीं मुण्दिने एर भंडी merchाटों नानु अधन नेत आकति दिए वंधु बागल कडए आ नेत आकताग अधु으मूारू रुल्गंटि काल नुवा अधा स्थिति वोल गना नन्न वंधु कारी कलाप मुगे बुगे वरकना अधा वंधु स्थिति वोल ग हिद्ध vontade सुम्मना नन्ना उन्दो माड़ू उन्ता कारिगलना नोड़ुता कोड़ुती तुँ अंतंद रेखा कियो रहतरा बूक लगने पर चिक चिक करके मानो वहां मुझे सूचना देता आउर काजु का काजु या बिस्कुट मिल जाने पर उसी सिती में लिपा पेसे बाहर वाले पंजो से पकड़कर उसे कुतर तर्ता रहता था देखो उसे बूक लगया तो वो चिक चिक अवास करता था तो मुझे चिक चिक अवास करते मート बेबता तो मैं काजु काजु देता था था भुषकुऩ Operation अवर उसीस्तिति में वो अपनिया बार रन्य वाला दोव पंजोसे पकड़कर वो कुतरता राता था यना दरुवादिक का हसी वात अंदर अधु चिक चिक अन्नोंदो शब्दा माड़तित्तो शब्दा माड़तागा नाना अनुकोंति दिया अधका होट्टे हसी दिया तान हर गिरों तो यह डू कालो गलेंदा आवन दी बिस्केट ना गोड़ं मेरा एड़कूंडो तिन्नों तित्तों अंतन दो लेका की रहतरा फिर गिल्लू के जीवन का प्रतम होसंत आया बहार की गिलरिया किड़की की जाली के पास आकर चिक चिक करके ना जैने क्या कहने लगे देखो गिल्लू का प्रतम होसंत आगया और बहार की गिलरिया किड़की के जाली के पास आकर चिक चिक आवाज करते हुए अपने आवर उसे कोई भी एक संदेश तेने लगे यह वंदू गिल्लूईना वंदू मोदल्ले वसंत आयतो मोदल्ले वंदू वर्षद आगा वंदू हर गिर्वंद वंदू five अल्ले उ जाली के पास बैटकर अपने पंद से बाहर जुकते देखकर मुझे लगा कि इसे मुक्ति करना आवशक है देखो गिलू भी जाली के पास बैटकर अपने पंद से बाहर जुकते देखकर मुझे भी लगा कि इस चोटा सा बच्चा को क्या करना है मुक्ति करना है इस तरह में विच्यार आया आवंदु गिल्लु तन्न वंद मनिया वळगे इत्कोंड आ जालीकडे होरगीर वन्त वंदु गिलारी वंदु मरिगळ वंदु शब्दा किला दागा अदु एनो होरग बरुदु नोडँदु मार्थित्तु आगन अनंगनस्तु इवंदु सन्न वंदु प्राणी अल्दो मरिन वालगेट वोलदु एन अदु तप्पु अदुन्नों एन मडबक्कु अदु कु स्वतंतरते नीडबक्कु अण्णों वंदु भावने न मैं ने किर्ये निकालकर गिल्लों ने बाहर जाने पर सच्पवक्ती का शास लिक चोटे जीव को गर में पाले पले कुट्य बिलीओं से बसना भी समस्या ही ती मेरे कमरे से बाहर जाने पर वहाँ बाहर चला जाता और दिन बर गिलारों के जुंड का नेता बना हर डाल पर उचलता खुदता रहता और टीक चार बजे वहां किड़की से बीतर आकर अपने जूले में चुलने लगता देखो मैंने अपने किले से यहनी किड़की के एक दरवाजय कोल दिया वहीं उसे जाने का एक मार्ग बना दिया और बाहर जाकर वह भी सचमुच्छ मुक्तिक का सास लिया इतना चोटा जीव को गर में पालन करना भी बहुत मुश्किल है क्योंकि गर में रने वाला कुछते बिल्ली उसे क्या कर सकते हैं आराम से उसे खा सकते हैं इसलिए उसे पाला पोश्ण करना में भिया बहुत कटिन है कि मेरे कमरेग से बाहर जाकर ऑर और किरकी से बाहर जाकर वहां गिलोरियों का नेता बना रहता था वहां किलता था ब्यूद हता उचलता था और गिर्दाता और टीक्स टीक्स शाम को चार बजे वापस अंदर आकर किड़की से बितर आकर आपने जुले में जुले लग्त आता ननुगोणसा वंद्टु हिंता वंदु सन्ना वंदु प्राणी इनन मन्योल गीट गोळुदु बालश्टु कटिना आकर आणेंध इनन्गी मुक्तिनल पेकंताँ सन्ना वंदु किंडियो मर्या ओंदु स्वात हमद्धी पड़ी इनन्दु उलिदान्त आलिलु मरिया वंदू मुकंडर नागी नायकनागी नेत्रुत्त वैस्तो जोतिक सरी आगी नालकु गंटे आदु कुलना गिल्लू मत्ता खिड़केंद वालगडे बंदू तन्न इरू वंदू हुविना पुट्टिया वंद मने इत्तला अल्ली हाकी दन्तो वंद मने आमनी वळग मत्ता आदू कुट्टु कुणडू जोकाली आर्थित्तू वंद लिखा केरू हैतरा मुझे चवकानी की इच्च्चा उसमें न जाने कब और कैसे उत्पन हो गईती कभी फूल दाने के फूलों में चिप जाता कभी पर्दे के चुनाट में और कभी सोन जोई की पत्तियों में देख मुझे आकाय आश्च्चेर चेकित करने के लिए यहनी चवकानी के लिए उसको कोई भी इच्चा हो गया तो कभी कभी वो फूल दाने के फूलों में चिप जाता ता सोन जुई के पत्तो में चुप जाता आता कभी परदे के चुन्नाट में चुप जाता आता ननी एनादरो आश्ठेर चेखिते माड़िबाक्को अत्वा ननन इनादरो वीस्मित्तilan माड़िबेक्कको अनिसित्त रना आववंद गिल्लू मेरे पास बहुत चे पशुपक्षी है और उनका मुच्चे लगाव भी कम नहीं मुच्चे Oh, परन तो उन मेरे पास, मेरे ताली में खाने की हिमत हुई है मगर किसी प्रानी को मेरे साथ मेरी ताली में बइटकर हिमत नहीं वाए मुझे भी समरन भी नहीं है मत्त लेक्क किरियातरा नानु नन्न वंद मनीवलगा यस्ट्रंद प्राणी पक्षिगलने बेलिशे नंदर बहलश्ट्टु साखी दिनी आदर याव वंद प्राणीनु नन्न जोतिगे नन्न ताट्रिन वलगना गिल्लो इनमें अपुवात्ता देखो गिल्लो इनमें से अपुवात्ता मैं जैसे ही कानी के कमरे में पहुंसती वाँ किड़की से निकल कर आंगन की दीवार बरमाद पार करके मेज पर पहुंस जाता और मेरी ताली में बैठ जाना चाता बड़ी कड़िनाई से मैंने उसे ताली के पास बैठना सिखाया और जहां बैठकर वहीं मेरी ताली में एक एक चावल उटा कर बड़ी सपाई से काता रहता काजू उसका प्रिय का देता और कई दिन काजू न मिलने पर वहां अन्य काने की काने की चीज यह तो लेना बंद कर देता था यहां जूले से नीचे फेक देता था देखो गिलु को गिलु इस सभी प्राणी पक्षिव में अपवाता मैं जैसे ही अपने काने के कमरे में को मैं जाती थी तभी उसे कैसा पता चल जाता था मुझे पता नहीं वहां दीवार से बरमाद पार करते हुए मेरे पास आजाता था ताली में बैठता था मैं ने उसके बहुत खढ़नाई से उसे ताली के पास बैटना से एक एक चावाल उठाकर खाने का काने को मैंने से खाया और carries का यादि इनिक रिलु का प्रियक ता काजुठ जब उसे काने केले काजु नव मिले तो उन्होंने अपना अन्य दिये हुए वस्थुकोबी अपने जुलेसे क्या करताता बाहर पेग देताता गिल्लु इवंदे अल्ला प्राणिगले अप्पवाद वागित्तो यंकानर नन्न वंदू ताटि नलल के कुथकोंटो उन्नो वंदू धैर्या याद माटिततें धकादू गिल्लु माटित्तो नहीं येना दिरु अडियी मनी वiosis अगो वोग है उटक्का अच्मकुणहा हुदु झेमा किडिकी मुखांतर वरांटब मुखांतर बागील वmealी माड़ी वितो गुसित्त वामोवा काजु बहलस्टु तिननलों विष्टा पड़तित्तों गिल्लु जोतेगा आ काजु एनादुरी अडुमूर दिननल काला अधक सिगले लेंदर उड़ुदंत पदार्थिकोणन आव तिनना कोट्रु आ वंदु तन्न वंदु कोणे इंद एनमाल पड़तित्तु हरगा वंग का दर्वाजा कोला जाता गिल्लु अपने मुझे अपने जूले से उतरकर दवड़ता और फिर किसी दूसरे को देखकर तेजी से अपने गोसाल में जा पड़ता जा बढ़ता सब उसे काजु दे जाते परन्तों अस्पताल से लवड़ कर जब मैंने उसके जूले की सपाई की तो उसमें काजु बरे मिले जिन से धन्यात होता है कि वहां उन दिनों अपना प्रियकाद्य कितना खम काता रहा देखो उसी बीच में मुझे मोटर की दुर गड़ना हो गया इसलिए मैं कोछ दिनों तक अस्पताल में रहना पड़ा उन दिनों में कोई भी दर्वाजा क अभी लोग ने उसके गोसाल में काजु देकर चला जाता था मगर मैं वहां नहीं रहने से उन्होंने अपना प्रियकाद्य काजु को भी बहुत कम खाया काया था जब मैं अस्पताल से आया तब उसका जूले को मैंने साब किया वहां बहुत सारे मुझे काजु मिला और मु बहुना रक्ती है अवर अपना प्रियकाद्य कोभी कम काया इस्तरा मुझे विच्छारा आया या इवंदो दिनगलले नने यहना यत्त्तु वंदो मोटारिन वंदो दुर्गणिन यत्त्तु केलो दिनगल काला नानु अस्पत्रिवळगा दाकला अधिया आ दिनगलो ननन चुछारा प्रणिट प्रियकाद्य काजुना बळष्ट्र कड़िमेत्तु जोधिकना अवागा अस्पत्र एंद बंदो अधिर वंदो पुट्टीन स्वच्चे माडद़गा नन गोत्तायत्तु प्रिय काध्यवाद अंता काजुनु बाळश्टु कड़िमीती इन्दु येस्टों दू बावनात्मकवागी नननना वंद कोंडित्तु गिल्लू अंता लेककेरू बाळश्टु मनमाकोगेत्रा मेरे अस्वस्ता में वहां तक्यों पर सिराने बैटकर अपने ननने नननी पंजों से मेरे सिर और बालों को हलता रहता देखो मेरे अस्वस्ता में वो तक्यों यानी सिर्णी के पास बैट कर अपनी नन्नों पंजोसे मेरे सिर्ण और बालों को हौले वोले सहलाता राताता नन्नोंदो अनारोगीद दिनगलेलिये गिल्लू नन्नोंदो हसकिये तलगुम्पिन बढ़ेकुत कोंडू नन्नोंदो हने मत्तो कूदलललन वर्स्तित्तू निदानवागी गर्मियों में जब मैं दोपर में काम करती रहती तो गिल्लू न बाहर जाता न अपने जूले में बढ़ता वहां मेरे पास रखी सुराई पर लेटा जाता और इसी प्रकार समीप भी रहता और टंडक में भी रहता देखो गर्मियों में दिनों में दोपर के समय जब मैं ल गिल्लु मेरे पास रख्या हुए एक सुराई एनी सुराई का मतलब पानी दाल्नेमरायक लोटा है उस पर वो लेटा जाता था इसी प्रकार समीप में राता था और टंडक में भी राता बेसिके दिनगल निये ना येनादरू मध्याना बरियोत नुलगा गिल्लुन नन्न बढ़े न इरतित्तु आ दिनगल काला अधु भालश्टु वर्गों किद्दला नन बढ़े एरुवंत वंदु नीर्न वंदु हूजी वलगा अड़ुको न तित्तु मनी इंद किद्दला जो तिक आतना नीर नलगना सदकाला दितु मुंत लेका किरे आतरा गिलआरी के जीवन की अवधी दो वर्षे अधिक नहीं होती अतहां गिलु की जीवन यात्रा का अंत आही गया दिन बर उसिने कुछ न काया ना बाहर गया दिको गिल्री का जीवता उती पंजे इतने टंडे हो रहे ते कि मैंने जगा कर हीटर जलाया और उसे उष्णता दिने का प्रेत्न किया परंतु प्रबात की प्रतम किरण के साथी वाँ चिरा निद्रा में सो गया पंजे इतने टंडे हो रहे ते मैं हीटर जला करूसे बचानी का प्रेत्न किया मगर प्रेत्न में सपल हो गया और प्रबात के प्रतम किरण से वाँ अंतिम साथ लिया और वो चिरा निद्रा में सो गया अधर वंदू पंजे गलु अधर वंदू कूधल गलु यस्टानी तंप आगा और अधर वंदू पंजे गलु यस्टानी प्रेतन पट्टागों जुला उतारकर रकादी आगया है आवर किड़की की जाली बंद करदी गई है परन्तु गिलरें की नई पीड़ी जाली के पास चिक चिक करती है और सोन जुई किलती ही रहती है देखो उसका जुला उतारकर में अब रक दिया और किड़की की जाली बंद कर दिया है परंतु गिलारीं का नया पीडिये आजबी चिक-चिक आवाज करता है और सोन जुई की लत्ता आजबी किलती ही रती है इगा आवंदु गिलारीं वंदु मनिय आदंता वंदु पुट्टीन ना इक खेलिगिशेनी आवंदु किलके वरगू वंद दारींनो बन मडिनी आदरो इवंदु वसदाजन्त वंदु युवा पीडिगे गिलारीं वंदु मरीगलों इगो जयली कडे इन मरतों चिक चिक आवाज मरत हुँ यह ओँ अन्द सोन जूए ऊंद बढ़ हुँ यह लताय दे सोन जूए कि लता के नीचे गिलू की समाधी है इसलिए इसलिए भी कि उसे वहां लता सबसे अधिक प्रियती इसलिए कि इसलिए भी कि उस लगोगात का किसी वासंती दिन जूही के पीतब चोटे फूल के रूप में किल जाने का विश्वास मुझे संतोष देता है देखो सौझ जूई रता गिलुका प्रिय लता था इसलिए इसलिए उसका समाधिय के नीचे बना दिया है और इसलिए उस लगोगात का उस स्हरीर को मैंने उसके नीचे ही धिक ऑनतिमा समाधिय बनाया है अवर कोईबी एक वासंती के दिन में उसका फूल किरेतो उस फूल में उसका चारा देखने का विश्वासे इगलो आवंदो सोंजुही अन्नो वंदो बल्य गिल्यू ये भलष्टू वंदो प्रीत्य पात्रवाद अन्त वंदो बल्य आगित्तु आ कारणनेंद आ गिल्यूईना वंदो समाधिना नानो सोंजुही लताद वंदो केलगन माड़िया ज्वतिका आ गिल्यूईना शरीर न आधा समाधिय माडि यह कुनन नगी विस्वासाइदें એ वण्दू गिड़दाले खूवव अरेड़दाग्ए आखूवीन वंदू सुगंदे द्वळग गिल्लूवीन वंदू ननप्पो में मत्व में ननप्प निडएदे रखूवास ननवर्ण कीदें ये वंदु पाटा निम्हेंगे यल्लरगों अर्थागी देंदे मक्कडे मुंद्धिन वंदु गट्टकतले लिए नावा ध्यायोना नमस्कार, दन्यवाद, सबकोबी